नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Srivastava, my talent channel में आपका स्वागत है। हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ में। तो आज आपको मैं अचार बनाना बताऊँगी, इंस्टेंट अचार, जो आप तुरंत बनाइए और तुरंत खाइए। आपने देखा होगा कि ढाबे वाले लोग डेली अचार बनाते हैं और डेली कस्टमर्स को परोस कर देते हैं। तो ये वही वाला अचार बनाने जा रही हूँ। तो ये स्टोर करके रखने वाला नहीं है, लेकिन अगर आपको स्टोर करके रखना है तो वो भी मैं तरीका आपको बताऊँगी। और ये डेली बनाने वाला है और इसको आप हफ़्ते दस दिन रख कर खा सकते हैं और इतनी जल्दी नहीं ख़राब होगा। तो मैंने देखिए सभी चीज़ों को गाजर, मूली, मिर्च और अदरक को धो के अच्छे से साफ़ कर लिया और लंबे लंबे टुकड़ों में उनको काट लिया है। तो मैंने आधा आधा किलो मूली और गाजर ली है, थोड़ी सी दस बारह हमने मिर्च ली है और छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, एक चम्मच हल्दी मिला देंगे और दो चम्मच हम नमक मिला देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरह से मिक्स कर देंगे। नमक इसमें अचार में थोड़ा सा ज़्यादा ही लगता है और तभी टेस्ट अच्छा लगता है। और ये देखिए अब हम इसको भाप में पकाएँगे ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और ये तुरंत खाने लायक हो जाए। तो हम किसी बर्तन में थोड़ा सा पानी डाल देंगे और कोई छन्नी वगैरह में इसको रख के ऐसे रख देंगे और ऊपर से प्लेट ढक के इसको भाप में कम से कम दस मिनट तक पकाएँगे। तो हल्का सा बस पकाएँगे, ज़्यादा उसको गलाना नहीं है, हल्का क्रंची सा रहे, बस हल्का सा सॉफ्ट करना है। तो अभी दस मिनट हो रहे हैं, जब तक उसको पक रहा है, मसाले तैयार कर लेते हैं। तो ये हमने तीन चम्मच, मेरी छोटी चम्मच है, स्मॉल साइज़ तो तीन चम्मच मैंने सौंफ, तीन चम्मच मैंने खड़ा धनिया, साबुत धनिया जो होता है, और एक एक चम्मच हमने जीरा और थोड़ा सा हमने मेथी लिया है, आधी चम्मच। तो इन सब मसालों को हम मिक्सी में पीसेंगे दरदरा। और ये देखिए कलौंजी लेंगे आधी चम्मच और ये बनारसी राई, आप काली वाली मोटी राई भी ले सकते हैं जो आपके पास हो। तो अभी हम देखिए कुछ मसालों को इनको पीसेंगे, जो प्लेट में मसाले हैं इन्हीं को सिर्फ़ पीसेंगे, बाकी को नहीं पीसेंगे। और अगर मोटी राई आप यूज़ कर रहे हैं तब उसको दरदरा पीसना पड़ेगा, ये बनारसी राई है इसलिए नहीं पीसेंगे। अब ये देखिए मैंने भाप दे दिया है और छन्नी से जितना भी पानी था वो एक्स्ट्रा भगोने में गिर चुका है, इसका जो भी निकला हुआ पानी है। और अब हम इसको पंखे की हवा में एक डेढ़ घंटे के लिए इसको फैला कर रख देंगे ताकि ये ठंडा भी हो जाए और एक्स्ट्रा पानी भी इसका मर जाए हवा से। तो वो जब तक एक डेढ़ घंटे के लिए ठंडा इसको कर लेंगे और उसके बाद में हम थोड़ा सा इसमें तेल लेंगे। तो ये मैंने चार से पाँच चम्मच तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है और जब अच्छे से धुआँ निकलने लगे फिर उसको गैस से उतार लेंगे, उसको एक दो मिनट ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद में जो भी मसाले हमने पीसे हैं ना, ये इसको हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल देंगे। और ये देखिए काली मिर्च, सॉरी काली मिर्च कह रहे हैं, कलौंजी, राई और जो भी मसाले हमने पीसे हैं सारे हमने इसमें डाल दिए। और पहले मैंने हींग का तड़का दिया था इसमें।
और थोड़ी सी एक चम्मच हल्दी डाल देंगे, क्योंकि हल्दी अभी मैं पहले भी डाल चुकी हूँ तो एक चम्मच अभी हमने डाला है इसमें। और ये भी हल्का गुनगुना ही है और इसको मैं डाल दूँगी। तो गरम तेल में डालने से ना हल्का गुनगुने तेल में तो मसाले डालने से तो हल्के से फ्राई टाइप के हो जाएँगे, फ्रेश हो जाते हैं। और इसको हमने सारा इसमें डाल दिया है और ये देखिए एक चम्मच मैंने नमक डाला है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कर लें, एक चम्मच काला नमक डाला है, एक चम्मच सफ़ेद नमक डाला है। और सब काला नमक से टेस्ट भी अच्छा आता है और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे चम्मच से। और ये देखिए मिक्स करके और इसको हिला देंगे अच्छे से नीचे ऊपर करके। तेल अगर आप स्टोर करना है आपको तो इसमें तेल थोड़ा सा ज़्यादा ले लें, वरना ये डेली यूज़ करने वाला जो होता है ना इसमें तेल कम लगता है। बस मसाले हमें इसमें मिलाने होते हैं, बस इतना ही। और ये देखिए मैंने विनेगर डाला है खट्टापन करने के लिए, आप अमचूर पाउडर भी डाल सकती हैं। तो मैंने ये सफ़ेद सिरका डाला है जो चाउमीन वगैरह में पड़ता है ना, बस वही वाला है। और इसको भी मैंने कर दिया है मिक्स। और ये देखिए अचार बनकर रेडी हो चुका है। और जो लोग मेरे चैनल में नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे, ऑल पर सेट कर दे। और वीडियो जिस पसंद आती तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, कमेंट्स में बताएँ वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.